Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बेसन पत्ता गोभी की शानदार सूखी सब्जी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। तो आइए बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। बेसन पत्ता गोभी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है लगभग 250 ग्राम पत्ता गोभी, जिसको कि मैंने धोकर इस तरह से लंबाई में कट कर लिया है। आप जैसे चाहे वैसे इसकी कटिंग कर सकते हैं। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए हैं कुछ फ्रेश मटर के दाने, पाँच से सात hari Mirch, एक medium size की प्याज, आठ से दस lahsun ki kaliyan. मैंने इन सबको रफली कट कर लिया है। हमें इन सबको इस मिक्सचर के अंदर डालकर अच्छे से पीस लेना है। हमें इसे ग्राइंडर में नहीं चलाना है, हमें इस तरह की मशीन में ही इसे दरदरा पीसना है, इसलिए मैंने यहाँ पर इस मशीन का यूज़ किया है। आप इसे मिक्सर में ना पीसें, वरना ये बिल्कुल बारीक पेस्ट हो जाएगा। हमें बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं चाहिए, हमें दरदरा पेस्ट चाहिए, ऐसा मिक्सचर चाहिए होगा। ये देखिए, मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसके अंदर डाल रही हूँ मैं ये आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा। राई और जीरे को अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये lahsun, pyaj और hari Mirch का मिक्सचर। इसे लगभग दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर तेल के अंदर फ्राई करेंगे, जब तक कि इसका कच्चापन नहीं निकल जाता। ये देखिए, इसे लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं पकते हुए। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये मटर के दाने। इसे भी हमें तेल में लगभग दो से तीन मिनट तक पकाना है। ये देखिए, दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी पत्ता गोभी बहुत ही जल्दी बनकर रेडी हो जाती है, इसको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे एक चम्मच नमक, इससे कि ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएगी। अब हम इसे भी बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसका ढक्कन लगाकर लगभग पाँच मिनट के लिए इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। ये देखिए, इसे पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारी पत्ता गोभी जो है वो पहले से क्वांटिटी में काफ़ी कम हो गई है, मतलब ये बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, पक चुकी है। अब हम इसके अंदर ऐड कर देंगे सूखे मसाले। सबसे पहले मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच sukha dhaniya powder, एक तिहाई चम्मच haldi powder, आधा चम्मच Garam masala powder, अब इन सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए, मैंने इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसका ढक्कन लगाकर लगभग पाँच मिनट के लिए इसे वापस पकाएँगे। इन मसालों को गोभी के साथ अच्छे से पकने देंगे। ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं। हमारे मसाले भी गोभी के साथ अच्छे से पक चुके हैं। हम इसे एक बार अच्छे से हिला लेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। हमने यहाँ पर 250 ग्राम पत्ता गोभी ली है, इसलिए हम इसमें ऐड करने वाले हैं दो चम्मच बेसन। अगर आप आधा किलो गोभी लेते हैं तो आपको चार चम्मच बेसन ऐड करना है। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम गोभी ली है, इसलिए दो चम्मच बेसन लिया है। अब हम इसे अच्छे से हिला लेंगे। बेसन डालने के बाद आप ध्यान रखेंगे, हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है, क्योंकि बेसन डालने के बाद हमारी सब्ज़ी बहुत जल्दी नीचे चिपकने लगती है। मैंने यहाँ पर नॉन स्टिक पैन लिया है। अगर आप अदर बर्तन लेते हैं तो उसके अंदर बेसन बहुत जल्दी चिपकने लगता है। अब मैं इसका ढक्कन लगाकर वापस इसे पाँच मिनट के लिए पकने दूँगी। ये देखिए, इसे पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे एक बार और अच्छे से हिला लेंगे। एक बार और हम इसका ढक्कन लगाकर दो चार मिनट इसे और पकाएँगे। इसमें थोड़ी सी और कसर रह गई है पकने की। ये देखिए, हमारी सब्जी को पकते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं हमारी सब्जी फाइनली बनकर रेडी है। बहुत ही अच्छी लग रही है हमारी सब्जी। अब हम इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर डाल देंगे ये बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। इन सबको अच्छे से मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारी सब्जी खाने के लिए, सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आपको मेरी ये छोटी सी बेसन पत्ता गोभी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please subscribe my channel and press the bell icon. मैं आपको एक बार पास से दिखा देती हूँ कि हमारी सब्जी कैसी बनी है। आप मेरी अदर रेसिपीज़ मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर चेक कर सकते हैं। बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.